चाचा ने की तावड तोड फाइरिंग गोली लगने से भतीजे किम्रतियू दो घायल कन्नोज जले के थाना तालग्राम छेतर के जैसिंग पूर गाउं में आजात समास पाटी के जिला महा सचेप की गोली मार करके निर्मम हत्या कर दी गई है बहीं भूमी बिबाद में चाचा ने लैसंसी बंदूग से भतीजे को गोली मारी है कई महा से दोनों पक्छों में आपसी रंजेस चली आ रही थी जिसके बाद आज चाचा ने भतीजे को देड साम को गोली मार दी है हत्या की सूचना से छेत्र में संसनी फैल गई, मौके पर पहुँची पुलिस ने मामले की जाज करते हुए मुकदमा दर्च कर लिया है थाना तालग्राम छेत्र के जैसिंग पुर गाउन निवासी आजाद और फो बंटू कठेरिया आजाद समाज पार्टी के जिला महा सचिप थे बहीं उनके चाचा सूरजपाल से कई सालों से आपसी रंजेस जमीन बिबाद को लेकर के चली आ रही थी बहीं किसी बात को लेकर देड साम जब दोनों पक्चों में बिबाद हुआ तो ब्रोथ करने पर चाचा सूरजपाल ने लैसंसी बंदूग से फायर कर दिया गोली सीधे सतेंद्रा आजाद और फवन्टू कठेरिया को लगी और वय गंबी रूप से घायल होकर गिर गया गटना के बाद चाचा मौके से भाग निकले परजन गायल आजाद और फवन्टू कठेरिया को लेकर के अस्पताल पहुँचे बहां डॉक्टरों ने उसे मृत्गोसित कर दिया बही एक बार फिर आजाद समाज पार्टी के महा सचिप को गोली मार कर हत्या कर देने की खवर जैसे ही जिले में फैली बैसे ही आजाद समाज पार्टी की कारकरताओं में भारी आक्रोस देखने को मिला जिसको देखते ही गाउं में भारी पुलिस फोर्स तैनात कर दिया ग कि चाचाव बतीजे हैं इनकी आपस में किसी बात के लिखे विवाद हुआ प्रारमिक जो जन्रकारी की गई है उसमें है कि जो एक सूरजपाल है उनके लिखे के साथ में यह सतंदर उसके भाई हो लोग ने धगड़ा किया थी उसमें गुशागा पे जो सूरजपाल है अपन आउट आफ डेंजर है मौके पर पुलिस यहां पुलीस मौजुद है बिदिक करवा इसमें की जारी है यह पूरा प्रक्रन की आपस के परवार का आपसी बीवाद का विवाद का है जो कि टेथ हुई है वो और जिनोंनों मारा ही ने आपस में चाचा बतीजा सके चाचा बत अबाता